बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। करीब सात करोड़ की लागत से बनने वाली बिल्डिंग का काम हो रहा है घटिया निर्माण। निर्माणाधीन आईटीआई भवन की दीवार दीवारें हुई क्षतिग्रस्त, कभी भी हो सकती है धराशायी। तहसील बेगमगंज क्षेत्र की जनता और प्रतिनिधि के द्वारा कई वर्षों तक आंदोलन कर युवाओं को तकनीकी शिक्षा दिलाने की मांग को लेकर आईटीआई की मांग की जाती रही, तब जाकर इस क्षेत्र की जनता को आईटीआई की सौगात मिली। लेकिन अधिकारियों की अनदेखी के चलते उक्त ठेकेदार के द्वारा आईटीआई बिल्डिंग का घटिया निर्माण किया जा रहा है, जो कि सरकार की महत्वाकांक्षी जनहितैषी कार्यों पर पानी फेर रहा है। भोपाल आवास संघ द्वारा स्वीकृत करीब सात करोड़ से अधिक राशि से बनने वाली बेगमगंज में आईटीआई भवन के ठेकेदार के द्वारा घटिया निर्माण कराया जा रहा है। बिल्डिंग अभी पूरी तरह बनकर तैयार भी नहीं हुई और घटिया निर्माण की पोल खुल गई, जिसमें बिल्डिंग में कई स्थानों पर दीवारें चटक गई हैं, दरक गई हैं और गिर रही हैं, दरारें पड़ गई हैं। घटिया निर्माण को छुपाने के लिए ठेकेदार के द्वारा दीवारों पर फिर से प्लास्टर किया जा रहा है। वहीं आईटीआई बिल्डिंग के चारों ओर बनी हुई बाउंड्री में भी कई जगह दरारें पड़ गई हैं। वही बिल्डिंग में घटिया निर्माण हो रहा है और ईंटों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जो कि साफ देखा जा सकता है बिल्डिंग निर्माण का क्या हाल है। खराब ईंटों का निर्माण किया जा रहा है, लगाई जा रही हैं। आईटीआई भवन के निर्माण के लिए घटिया और खराब ईंटों का इस्तेमाल किया जा रहा है। ईंटें इतनी खराब हो चुकी हैं कि उठाने पर टूटने लगती है, उनका मसाला ईंटों से निकलने लगता है और ऐसी ईंटों का इस्तेमाल बिल्डिंग में किया जा रहा है। जब ठेकेदार प्रदीप गोयल को फोन पर बात की तो उनका कहना है वहां रखी ईंटों का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, बाउंड्री वाल में घटिया सामग्री का इस्तेमाल भी है। भवन के चारों ओर बनने वाली बाउंड्री वाल के निर्माण का घटिया सामग्री का निर्माण किया गया है, जिसके कारण उसमें भी कई जगह दरारें पड़ गई हैं। वहां पर बाउंड्री के लिए पिलर लगाए जा रहे हैं, मगर डालने वाली सामग्री गुणवत्ता विहीन है। मसालों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसमें दीवार कुछ महीने में ही गिर सकती हैं, धराशायी हो सकती हैं, जगह जगह चटक गई हैं और बड़ी बड़ी दरारें आ चुकी हैं। जब आईटीआई भवन के निर्माण करने वाले ठेकेदार प्रदीप गोयल से फोन पर बात की तो ठेकेदार का कहना है कि एयर क्रैक होता है, प्लास्टर में एयर क्रैक आ जाने की वजह से क्रैक होने लगती है, उसे दोबारा प्लास्टर करा रहे हैं और वहां पड़ी हुई ईंटों का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है। दीवार सागर जैसीनगर से हमारे संवाददाता मनीराम विश्वकर्मा की रिपोर्ट। गेहूराज जैसीनगर रोड पर भोई बाबा मंदिर के पास अनियंत्रित होकर तेज गति से बस चालक द्वारा शराब पीकर लापरवाहीपूर्ण तरीके से चलाने से एक बड़ा हादसा हो गया, जिसमें लगभग आधा दर्जन लोग गंभीर रूप से घायल हुए। घटना लगभग चार बजे की है, जिसमें गेहूराज से जैसीनगर की ओर आ रही बस क्रमांक C G zero four E one six zero three bus के चालक द्वारा लापरवाही पूर्ण तरीके से बस चलाने से बस पलट गई। बस चालक बस छोड़कर मौके से फरार हो गया और बीरेन सिंह एवं नीरज शिक्षक मिश्रा वापस घर आ रहे थे। मौके पर बस पलटी देखी तो यात्रियों की चीख पुकार सुन कर तुरंत जैसी नगर स्वास्थ्य केंद्र फोन लगाया गया गंभीर हालत में और 108 और 100 डायल को जननी सुरक्षा आदि वाहनों से सागर जिला चिकित्सालय भिजवाया। शिक्षकों की सराहनीय भूमिका रही, जिसमें छह यात्री गंभीर रूप से थे, जिन्हें जिन्हें सागर रेफर कर दिया गया। बस में लगभग 25 से 30 यात्री सवार थे। सागर जैसीनगर से हमारे संवाददाता मनीराम विश्वकर्मा की रिपोर्ट।